नमस्कार, डेश ओनलाइन में आपका स्वागत है, ब्रमान्ड में एक एक ऐसा स्थान भी है, जहां 24 घंटे में 16 बार सूर्योदे होता है, यानि की हर 90 मिनट में यहां दिन और रात होती है, आए जानते हैं कि कहां ऐसा होता है, अंटाक्टिका, अलास्का और नार्वे, आप सिर्फ 10-10 मिनट के लिए, लेकिन क्या आप जानते हैं कि, ब्रमान्ड में एक ऐसा स्थान भी है, जहां 24 घंटे में 16 बार सूर्योदे होता है, यानि की हर 90 मिनट में यहां दिन और रात होती है, हर 90 मिनट में रात और दिन होने का कारनामा होता है, धर्ती से दूर आसमान मे यह स्थान है, इंटरेशनल स्पेस स्टेशन इस पर रहने वाले अंतरिक्ष यात्री हर 90 मिनट में होने वाले सूर्योदे और सूर्यास्त के गवाह बनते हैं, आईए समझते हैं कैसे, ISS धर्ती की परिक्रमा करता है, ऐसा करते समय, इसकी स्पीड 27,580 किलोमीटर प्रतिगं से ज्यादा होती है, अपनी इसी गती की बदौलत, ये धर्ती की एक परिक्रमा महस, 90 मिनट में पूरी कर लेता है, इसलिए यहां इतनी जल्दी दिन और रात होते हैं, खास बात ये है कि, जब ISS पर सूर्य की रोशनी पढ़ती है तो, इसका तापमान 121 डिग्री सेल्सियस पहुंच जाता है, जो पल्भर में ही राख कर सकती है, जब ये धर्ती के पीछे जाता है तो, यहां का तापमान 157 डिग्री सेल्सियस हो जाता है, नासा की एक रिपोर्ट के मुताबिक, तापमान का एकदम से भरना और गिरना, अंतरिक्ष यात्रियों पर असर नहीं डाल करते, क्योंकि स्पेस स्टेशन के अंदर का तापमान ज्यादा प्रभावित नहीं होता, इनकी स्पेस सूट को इस तरह डिजाइन किया जाता है कि ये तापमान को सहन कर सकें